14 सितंबर 2023 को पिठोरी अमावस्या है इस साल भादरपद अमावस्या के दिन अद्बुत सैयोग बन रही है बता दे कि इस दिन साध्य बुधादेत्य योग और पूरे फालगुनी नक्षत्र भी बन रहे है वहीं जोत शास्त्रों में सैयोग को बहुत शुब माना गया है ऐसे मैं ये जानते हैं कि पिठोरी अमावस्या पर किन राशियों के अच्छे दिन शुरू होने वाले हैं बादरपद अमावस्या के दिन वरशब राशिक के लिए आर्थिक लाब होगा लंबे वक्त से अटके काम पूरे होंगे धन में वृद्धी होगी पैसों की आवक के नए रास्ते खुलेंगे समाज में प्रतिष्ठा बढ़ेगी मैं तुला राशिवालों के लिए भादरपद अमावस्या शुब रहेगी नौकरी में तरक्की के प्रबल योग हैं पद के साथ पैसा भी बढ़ेगा कानूनी मामलों में राहत मिलेगी वरिश्यक राशिवाल लोको परिवार में खुश्यों का माहौल मिलेगा घर के लोगों का सपोर्ट होगा आत्म विश्वास में वरद्धी होगी कारेस्थल पर लोग आपके काम की सराहना करेंगे फिलाल इस विडियो में इतना ही विडियो को लाइक और शेयर करें साथी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें